दोस्तों, अब कुछ ही दिनों में फ्लिपकार्ट पर big billion day sale शुरू होने वाला है और अगर आपको एक स्मार्टफोन स्मार्टफोन क्या अगर आपको एक आईफोन लेना है, वो भी लेटेस्ट मॉडल हो या फिर पुराना मॉडल्स, तो यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखो और हम बात करेंगे कुछ ऐसे तरीके जिससे कि आप 20 से तीस हज़ार तक बचा सकते हो यहाँ पर। तो कुछ ही टाइम्स में फ्लिपकार्ट पर big billion day sale शुरू हो जाएगा और जहाँ पर हमें स्मार्टफोन्स भर भर के ज़बरदस्त ऑफर्स के साथ हमें देखने को मिलते हैं और यहाँ पर मेसिव प्राइस कट देखने को मिलता है big billion day sale में। और मोर इम्पोर्टेंटली आईफोन्स में बहुत ही ज़्यादा प्राइस कट होते हैं इसी सेल के दौरान, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप एटलीस्ट एक महीने तक वेट कर जाओ, then आप कोई भी आईफोन ले सकते हो। Specially flagship smartphone like Samsung की तरफ से एस सीरीज में और आईफोन के जो लेटेस्ट मॉडल्स है वहाँ पर हमें मैसिव प्राइस कट देखने को मिलते हैं, लाइक ये ऑल टाइम लो भी चला जाता है। इसीलिए आप इस big billion day sale को टारगेट करके चलो जहाँ पर आप काफ़ी सारे पैसे बचा सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर ना ज़्यादातर लोग एक्साइटेड रहते हैं आईफोन्स के प्राइस को लेकर। Big billion day sale में आईफोन के प्राइस काफ़ी डाउन चले जाते हैं, तो इस वीडियो में हम कुछ हद तक गेस करने की ट्राई करेंगे कि आईफोन्स के प्राइस क्या रह सकता है और कब से ये big billion day sale शुरू होगा। वेल, इसका कोई भी ऑफिशियल अपडेट तो अभी तक नहीं आया है कि ये कौन से डेट पर शुरू हो जाएगा, लेकिन हम गेस कर सकते हैं कि कौन से महीने के किस वीक से स्टार्ट हो सकता है। तो यहाँ पर बात करें अगर आईफोन के सभी लेटेस्ट मॉडल जो कि आप परचेस कर सकते हो, तो पहला है आईफोन 11। आईफोन 11 का डिज़ाइन काफ़ी हद तक बेहतरीन था और यहाँ पर हमें बहुत सारे कलर्स वेरिएंट में देखने को मिल जाते हैं ये आईफोन 11। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 2024 में अगर आप आईफोन 11 लेने की ट्राई कर रहे हो तो ये एक सही डिसीजन नहीं होगा, क्योंकि इसी सेम प्राइस पॉइंट पर यहाँ पर और भी बहुत सारे स्मार्टफोन्स अवेलेबल हैं और यहाँ पर आपको 5G का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। यहाँ पर XDR retina display नहीं है और आईफोन 11 का जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी पुराना है और इसका जो भी अपडेट साइकिल है, जो iOS updates आता है वो भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है। और अब तो 2025 भी होने वाला है और आईफोन 16 भी लॉन्च हो रहा है, तो अब कोई भी सेंस नहीं बनता आईफोन 11 को लेने का। तो ये वाला आईफोन 11 तो मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा यहाँ पर। और अगर आप एक हार्डकोर एप्पल फैन हो और आपका बजट उतना ही है then then इसके बाद ही आप कंसिडर कर सकते हो, अदरवाइज आप at least five to seven thousand push करके आप आईफोन 12 ले सकते हो। आईफोन 12 में 11 के कंपैरिजन में काफ़ी मेजर चेंजेस हैं, लाइक डिस्प्ले में यहाँ पर XDR रेटिना डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, नॉच देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पर 5G का ऑप्शन भी है और इसके अलावा यहाँ पर कैमरा डिज़ाइन भी काफ़ी ज़बरदस्त है। ए फोर्टीन बायोनिक चिप भी है और इसका अपडेट साइकिल भी और एक दो साल ज़रूर है। 12 प्लस 12 मेगापिक्सल के कैमरा और आईपी वाटर रेजिस्टेंस का रेटिंग भी है यहाँ पर, इसीलिए आप इस स्मार्टफोन को चूज कर सकते हो। और इसी स्मार्टफोन का प्राइस रेंज रह सकता है 28,000 टू 31,000। और दोस्तों आईफोन 12 को भी अगर आप एक हार्डकोर एप्पल फैन बॉय हो तो ही चूज करना इसी प्राइस रेंज में, अदरवाइज अगर आपको एंड्रॉयड पसंद है तो इसी प्राइस रेंज में ज़बरदस्त एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स अवेलेबल हैं। और दोस्तों यहाँ पर आईफोन 12 में भी कुछ हद तक आउटडेटेड फीचर्स है, जैसे कि इसमें 2800 एम एच का बैटरी है, उसके बाद एक बड़ा सा नॉच देखने को मिलता है यहाँ पर और डिस्प्ले साइज भी काफ़ी हद तक छोटा है। लेकिन अगर आपको एक आईफोन ही लेना है और आपका बजट बिल्कुल भी टाइट है, देन इसके बाद ही आप आईफोन 12 को चूज करना यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर आईफोन 13। आईफोन 13 में पहली बार हमें कैमरा का जो शेप है, मतलब कि कैमरा पोजीशन है, वो चेंज होते हुए देखने को मिला था और इसमें हमें कैमरा और स्मार्टफोन का डिज़ाइन भी काफ़ी हद तक चेंजेस देखने को मिला था और ये काफ़ी बेहतरीन था। आईफोन 13 काफ़ी चला भी था, नॉच को काफ़ी हद तक मिनिमाइज कर दिया गया था और इसके अलावा यहाँ पर ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट भी देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले में यहाँ पर 6.1 inch super retina X D R plus display देखने को मिला था, जो कि बेहतरीन है आईफोन 13 में। और यहाँ पर 12 प्लस 12 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिला था और इसके बाद यहाँ पर बैटरी में भी आईफोन 12 से काफ़ी अपग्रेड था। ये 3600 एम एच के साथ लॉन्च हुआ था और इसका प्राइस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अराउंड 35,000 टू 38,000। और दोस्तों यहाँ पर आईफोन 13 का जो बेस वेरिएंट है वो वन ट्वेंटी एट जी बी से शुरू होता है और आईफोन 12 में सिर्फ सिक्सटी फोर जी बी से शुरू होता है। तो इसीलिए आईफोन 12 से यहाँ पर आईफोन 13 में मैसिव अपग्रेड्स है इन टर्म्स ऑफ फीचर्स। और दोस्तों नेक्स्ट है यहाँ पर आईफोन 14 और यहाँ पर मैं एक क्लियरली सजेशन दे देता हूँ कि आपको iPhone 14 किसी भी हाल में परचेस नहीं करना है, क्योंकि आईफोन 13 में और iPhone 14 में बिल्कुल ही माइनर चेंजेस हैं, इसीलिए आप आईफोन 14 को अवॉइड ही करो तो काफ़ी बेहतर रहेगा आपके लिए। इसके बदले आप जा सकते हो iPhone 15 में। डेफिनेटली कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट ज़रूर लगेगा, लेकिन ये वर्थ इट है। और आईफोन 14 और आईफोन 13 को अगर कंपैरिजन करें तो यहाँ पर कंपैरिजन करने लायक कुछ है भी नहीं। कैमरा के पोजीशन सेम है, डिस्प्ले सेम है, डिज़ाइन सेम है और इसके अलावा यहाँ पर हमें चिपसेट भी सेम ही देखने को मिलता है और भी सभी फीचर्स यहाँ पर सेम ही है, इसीलिए आप आईफोन 14 को डेफिनेटली स्किप ही करना है। अगेन ये मेरा रिकमेंडेशन है, अगर आपको आईफोन 14 13 से बेहतर लगा तो आप इसे चूज कर सकते हो अदरवाइज आप iPhone 15 को ही चूज करना है। यहाँ पर iPhone 14 की अगर प्राइस रेंज की बात करें तो यहाँ पर ये 44,000 से लेकर 46,000 तक रह सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्लियरली यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप iPhone 14 लेना चाह रहे हो देन आप आईफोन 13 को स्विच कर जाओ और कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट सेव कर लो। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट पुश कर सकते हो देन iPhone 15 पर ही जाना। हाँ, यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट अगर पुश कर सकते हो iPhone 14 सीरीज में तो iPhone 14 प्लस को चूज कर सकते हो। यहाँ पर डिस्प्ले साइज में काफ़ी इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है एज कंपेयर टू iPhone 13 और 14, इसीलिए iPhone 14 प्लस को iPhone 14 के जगह पर चूज कर सकते हो। और ये भी अंडर 50,000 के अंडर अवेलेबल हो जाएगा big billion day sale में, तो ये भी एक बेहतरीन डील हो जाता है इसी प्राइस रेंज में। तो iPhone 15 की अगर यहाँ पर बात करें तो iPhone 13 और 14 से यहाँ पर काफ़ी मेजर चेंजेस है, लाइक डायनेमिक आइलैंड है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट है और इसके बाद हमें कैमरा में अपग्रेड्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पर डिस्प्ले में भी ए सिक्सटीन बायोनिक चिप और बैटरी में भी यहाँ पर 3700 एम ए एच का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि ये iPhone 15 इस बार 50,000 के अंडर मिल जाएगा हमें और ये स्टार्ट होगा फोर्टी नाइन ट्रिपल नाइन से लेकर फिफ्टी थ्री ट्रिपल नाइन तक। और आपको पता ही होगा फ्लिपकार्ट का जो पॉलिसी और किस तरह से फ्लिपकार्ट मैनिपुलेट करता है प्राइसिंग को लेकर। इसीलिए अगर आप सीरियस हो iPhone 15 वगैरह या फिर आईफोन के किसी भी मॉडल्स को लेने के लिए तो आप फर्स्ट डे में ही इसे परचेस कर लेना। अगर आप वेट करते हो या फिर परचेस नहीं कर पाते हो, यहाँ पर आपको कॉस्ट ज़्यादा पड़ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो डेफिनेटली एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को SCBRIBE भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.